वर्ल्ड न्यूज़ के स्पॉंसर हैं स्वागत अद्धक लेसन और मसाले 100% प्यूर एंड हाइजिनिक असलाम अलेकूम आदाब मैं हूं कलीर परहाद नैशनल व इंटरनाशनल खबरों पर मुवनी बुलेट हैं वर्ल्ड न्यूज़ के शुरुआत करते हैं हेडलाइन से फलस्तिनी मजाहमतकारों के इस्राइली फोर्स पर हमले जारी अब एक फलस्तिनी बच्चे ने इस्राइली फोजी को चाखु घूप कर गतल कर दिया तुर्की में जलस्तिनी के बाद तबाही के मनाज़र हलाकतों के तेदाद 34,000 हो गए तुर्क कातून अवल अमिना एर्दवान नकीज़ जलस्तिनी से मलाकात कहा जल्द इजाफ़त से निकलाएंगे तुर्की में जलस्तिनी के बाद इमदादी कामों में शिद्द हैरतं के इस तोर पर 182 घंटों में एक 13 सारा लड़के और एक लड़की को मलबे से जिन्दा बाहर निकला गया 2024 इंतिकाबाद और अगला पी-म कौन होगा इसको लेकर हुआ सर्वे पी-म मोदी पर भारी पड़े राहुलकादी सर्वे में काफी घड़ गई है पी-म मोदी की मखबूलियाद अमिश्वा का दावा 2024 में एक तरफा जीत हासल करेगी बीज़ पी अड़ानी मामले पर कहा हकूमत के पास छुपाने के लिए कुछ नहीं उतरपरदेश के कानपूर देहा से चौंकाने वाली कबर नाजाइस कब्दजाद हटाने के दोरान मावेटी घर में जलकर हलक अहल काना ने इंतजामिया पर लगाया इलजाम तो पोलिस ने कहा मावेटी ने खुद लगाया यते इडलाइंस बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जाने यरोशलम के शहर और शौफात पनागजीन कैम्प की चौकी पर चाकू के दो हमले किये गए दो बच्चों की तरफ से किये गए इन हमलों के नतीजे में एक इसराइली फौजी हलक और एक यहुदी आबादकार जखमी हो गया जराइक मताबिक एक इसराइली फौजी को उसके साथी ने गोली माल कर हलक कर दिया तो यरुशलम के शुमाल में बाके शौफात पनागजीन कैम्प की चौकी पर चाकू से हमला करने वाले बच्चे को मारने की कोशिश कर रहा था यह हमला करपीर की सुब पराने शहर में हुआ जिसके नतीजे में एक आबादकार जखमी भी हुआ है और हमलावर को गिरफ़तार कर लिया गया था अधर अधर में मतहदा ने आदमे बरादरी पर जोड़ दिया है कि वो इस्राइल की जानिप से फलस्तीनियों के रिहाईज गाहों के दानिस्ता इन इहदाम में ड्रामाई जाफे को रोकने के लिए अगदामात करें सौदी जराय बलाग ने आलमी दारे के शोबेर राप्ता इनसानी हुकुक के माहरीन के हवारे से बताया कि सिर्फ जनवरी के दोराण इसराइली हुकाम ने मुबयना तोर पर मगबुजा मगर्ब के नारे में 38 आबादियों में 132 फलस्तीनी मकानात मिस्मार किये जिनमे 34 रहाईशी डांचे भी शामिल है उन्हों ने कहा कि फलस्तीनीों के घरों को मनाखम तरीख पैसे मिस्मार करना गयर कानून इसाराइली बस्तीओं कीता प्र examётся कामिल अ़िर के काम बेगुजा में पर देही इलाकों में जलजले ने बड़ी प्रवाई मचाई ह।ं इन इलाकों के मकीनों को शदीद मुश्किलाओ का सामना है। इन देहात में जलजले के सेंटर से तक्रिबर सौ किलोमेटर दौर बोलात गाउं भी शामिल है जो तक 카메라 मکمل तोर पर तपाह हो गया। बोला एक गाउं है जो जलजले के मरकश से तकरिमां सौ किलो मिटर के फासले पर है इसके बावजूद ये मुकमल तोर पर तबाह हो गया था इसके बेश्चतर मकीन बेखर हो गये अब मतादित कांदा आने कीमे में मकीन है दिगर अपनी गाड़ियों में सो रहे हैं जलजले मतासरी माइनस 20 डिग्री से जर्जाहरारत में बेखर होकर कीमों और गाड़ियों में रहने पर मजबूर हैं इस दोराँ तुर्की की गातौनिया वर अमीन अरदवार ने जलजले से मतासरा जगहों का दोरा किया और जलजला जदगान से मुलाकाद के मुलाकाद में उन्होंने मतासरीन को तसली दी कि हम जल इस आफ़से निकल जाएंगे हम सब को उमीद के दामन नहीं छोड़ना चाहे ये दुख आपका नहीं तुर्किया समेट पूरी मुस्लिम दुनिया का है और मुझे उमीद है कि हम इन जखमियों का मदावा बना और उनका उमीद के दामन थामना जारी रखेंगे और उने जलजले से जाबाओ ओने वाले अफराद के लिए दौाए मख़रत भी की उन्होंने दुनिया भर से आये इम्दादी कामों में हिसा लेने वाले तमाम अफराद का शुक्रिया दा किया और कहा कि इस मुख्किल वक्त में हमारी साथ कदम से कदम मिला कर खड़े रहने पर आप सबका तेहदिर से वो मेशकूर है. उल्लाय। एब घर मुा रहाप wished, लोर छबाज एति कम मधे ए exemplo र मॉम्या एर्लाइं कर दो इल्लाय। ओेल सबना इ centered मेरे एन प्रॉनाही लाया कर लोगे टार फैले कर खमी एकर सूर ल lows बहां म मतनुदु आईशे पटूल आईशे पटूल तुर्किया और शाम में आने वाले टबाहकून जलजले सिपट जाने वालों की उमेद्ग होते ही इमदादी कारकूनों ने मलवे तले 182 घंटे गुजाने वाली एक 6 साला लड़की और एक 13 साला लड़के को बाहर निका रा है जलजले के एक हफ़ते से ज्यादा अरसे के बाद कल पीर के रोज जुनूबी तर्किया के सोबे हाते में एक मुनहदम इमारत के मलवे के निचे से बचा जाने वाले मासूम लड़की और लड़के को रेस्क्यू कारकुनों की तरफ से बचाने की कोशिश करते देखा जा सकता है इस वाकिए के वीडियो सूचल मीडिया पर वारण हो रहे हैं हुआ है तरहीर कि बचाने कि अखने बीका है बाला हम सा को शिए हां लोख शցए इस जाले हैं इस बार बेखें epsilon से देतिक requirement Allah'ım, çok şükür, Ya Rabbi. Ya Resulallah'ım, çok şükür. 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 İzlediğiniz için teşekkür ederim. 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 or if you are insulting someone I did not insult anybody I used the kindest language, the most polite language and everything I said was based on proof I was asked to show proof with regards to what I said and I have written a letter to the speaker with every single point that they have removed and the supporting proof but I don't expect that my words will be allowed to go on the record at the same time the Prime Minister directly insults me he says why is your name Gandhi and not Nehru so the Prime Minister of the country directly insults me but his words are not taken off the record but it does not matter because the truth always comes out and all you had to do was look at my face when I was speaking and look at his face while he was speaking look at how many times he drank water how his hand was shaking when he was drinking water and you'll understand everything he doesn't realize the absolute last thing I'm scared of is Narendra Modi I don't know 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 के लिए कुछ नहीं है तो जेपीसी की मांग आप स्विकार ये जेपीसी में तो भावमत सत्ता पार्टी की होगी बीजेपी की होगी जेपीसी को एक समय सिमा दीजेए और जेपीसी को कहिये कि जांच कराएं और जांच अडाने की होनी चाहिए ये जो समिधी की बात चल रही है कि किस आधार पर ये समिधी बनाई जाएगी याची का क्यों डाली गई थी सुप्रीम कोट में ताकि हिंडनबर के खिलाफ जांच किया जाए 1969 में एक हिट गाना हुआ करता था हिंदी फिल्मों में बदन पे सितारे लपेटे हुए आज तो बदन पर सिर्फ तिरंगा लपेटे हुए ये लोग कह रहे हैं कि हम हिंडनबर की जांच कराएंगे जांच तो अडानी की होनी चाहिए और सरकार और अडानी के बीच में क्या रिष्टा है और क्या लाप पहुंचाया गया है अडानी को पिछले दस सालों में उस पर जांच होनी चाहिए और वो निश्पक्ष जांच सिर्फ जे पीसी के मातियम से ही हो पाएगा उतरपर्देश के कानपूर देहा से एक हैरान करने वाली कबर सामने आई है इल्साम है कि नाजाइस कब्ज़जात हटाने गए इंतजामिया के लोगों ने एक जोपड़ी में आग लगा दी इस जोपड़ी में रह रहे ही मा बेटी की जुलसकर मौत हो गए जबकि अपनी बीवी और बेटी को बचाने की कोशिश करने में एक शखस बुरी तरह जुलसकर जखमी हो गया है दूसरी जानिब पॉलिस का कहना है कि कारवाई की दोरान मा बेटी ने खुद को जुपड़ी में बंद करके आग लगा दी अरी ताना रूरा गाउं मड़ोली में एक अधिकरमन अठाने है तो अधियम मेता और कुछ पॉस के साथ यहां से पहुंचे थे और जब वो पहुंचे रहते तो जो पता चल रहा है कि एक महिला और उनकी बेटी अंदर आयते जोपड़ी में और अंदर से बंद करके अपन मौके पर हैं फिलहाल अभी पूचता चल रही है और बाचितर भी चल रहा है इसमें जिनका भी गलत रवाया हो और कुछ भी गलती है उनको हम अपेक्शेंगे नहीं और उसमें तरुप का रवाई करेंगे समाजवादी पार्टी यानि एस पी के जनरल सेक्रेटरी आजम खान की मुश्किले कम होने का नाम नहीं ले रही है मुरादाबाद की एक स्पेशल कोट ने 15 साल पुराने मामले में आजम खान और उनके मेले बेटे अब्दुल्ला आजम को दो साल की सजा सुनाई है जबकि इस मामले में साथ लोगों को इर्जमास से बरी कर दिया गया है जले हुकूमत के वकील नतिन गुप्ता ने कहा कि तफ्तीश के दोरान पुलिस के साथ जगने में आजम खान समय नौ लोगों के किलाव दर जेक केस में यहां की M.P.M. लिया दालत की जद सुमित अगुस्वामी ने पीर को आजम कान और उनके बेटे अब्दुल्ला आजम को दो-दो साल कैज और तीन-तीन हजार रुपे जुर्माने की सजा सुनाई है जन अधिकार पार्टी के सरवरा पपू यादो का काफला भेहानक खास्से का शिकार हो गया है हास्सा इतना जबरदस था कि गाड़ी के परकच्च उड़ गए दरासर सारन के मबारकपूर से वापसी के दोरा अनारा के बकसर के दर्मियान यहाथसा हुआ हास्से में पपू यादो बाल बाल बच गए वहीं उनके खाफले के कई लीडर और कारकूल जखमे हुए हैं जिनको अस्पतार में भर्ती करा गया वहीं पपू यादो ने हास्से को लेकर कहा के और टेक कर रहे एक ट्रक की वज़े से गाड़ियां आपस में टकरा गए जिसमें बीमपी के दो गार्ड्स सकार्ट ड्राइवर समेथ 11 लोग जखमे हो गए हैं जिसमें बीम है दिनेज कहुए है जो नयुका है तो जो रहिव आई है आकर मेरे लाइन्स पर एक और नसर फलस्तिनी मजाहमतकारों के इसराइली फोर्स पर हमले जारी अब एक फलस्तिनी बच्चे ने इसराइली फोर्जी को चाखू घूपकर गतल कर दिया तर्की में जलजले के बाद तबाही के मनाजर हलाकतों के तेदा 34,000 हो गए तुर्क कातून एवल अमिना एर्दवान नकीज जलजले मतासरीन से मलाकात कहा जल्द इजाफ़स से निकलाएंगे तर्की में जलजले के बाद इमदादी कामों में शिद्द हैरतंगे इस तोर पर 182 घंटों में एक 13 सारा लड़के और एक लड़की कुमल में से जिन्दा बाहर निकला गया 2024 इंतकाबाद और अगला पीम कौन होगा इसको लेकर हुआ सर्वे पीम मोदी पर भारी पड़े राहुलका थे सर्वे में काफी घड़ गई है पीम मोदी की मखबूलिया अमिश्चा का दावा 2024 में एक तरफा जीत हासल करेगी बीजबी अड़ानी मामले पर कहा हकूमत के पास छुपाने के लिए कुछ नहीं उत्रपरदेश की कानपूर देहा से चौंकाने वाली कबर नाजाइस कब्दजाद हटाने के दोरान मावेटी घर में जलकर हलक अहल काना ने इंतिजामिया पर लगाया इलजाम तो पोलिस ने कहा मावेटी ने खुद लगाया वर्ल्ड यूज में ये थी अब तक की अहम इंटरनाशनल और नाशनल न्यूज देखते रहिए बीबियन चैनल बीबियन चैनल के वीवर्स के लिए एक एहम इत्यला अब बीबियन चैनल का टेलिकास्ट भारत भर में हो रहा है हमारे व्यूवर्स भारत में कहीं भी टीवी पर आप बीवियन चानल देख सकते हैं स्क्रीन पर बीवियन चानल की टेलिकास्ट डीटेल्स दस्तियाब हैं इसके अलावा भारत भर में किसी भी एरिया में अगर आप बीवियन चानल देखना चाहते हैं तो आप अपने केबिल ऑपरेटर को इसके लिए कह सकते हैं। आपकी डिमांड पर वो जरूर BBN चानल टेलिकास्ट करेंगे। क्योंकि BBN एक free to air चानल है। इसके लिए आपको सिर्फ हमारे दिये गए नंबर पर केबिल ऑपरेटर से कॉल या वाटसाप पर मेसेज करवाना है। हम आपके केबिल ऑपरेटर तक BBN चानल पहुचा देंगे। जिससे वो आपके एरिया में टेलिकास्ट कर सकते हैं। इसके लिए चैनल की हमारी पूरी टीन लगातार कांतर रही है। ताके आप तक BBN चानल को पहुचाया जाए। इसके अलावा BBN चानल को भारत भर में रिपोर्टर्स की जरूरत है। अगर आप सहाफी हैं और BBN चानल से जुणना चाहते हैं तो आप भी दिये गए नंबर पर रब्त कर सकते हैं।